अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका babloo lahori और आज मैं रिव्यू करने वाला हूं इस वीगो डाले को, आई मीन vgotel को। पाकिस्तानी ब्रांड है, आउट ऑफ नो वेयर आया, तीस बत्तीस हज़ार रुपये की रेंज के अंदर इस तरह के फीचर दे दिए हैं इसने। मतलब हीलियो जी नाइन्टी नाइन का चिपसेट है जो इस सेगमेंट में जो अच्छे अच्छे प्लेयर हैं पाकिस्तानी मार्केट के, वो भी सस्ते नशे में पड़े हुए हैं। इन्होंने वो दे दिया, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का आईपीएस डिस्प्ले भी दे दिया, दो सौ छप्पन जी बी की स्टोरेज दे दी है भाई इस रेंज के अंदर। बट क्वेश्चन ये है, इतने कमेंट्स आ रहे हैं कि इसको रिव्यू करो, नोट 23 को रिव्यू करो, vgotel को, इसको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो आज की वीडियो आप देख लेना, सब आपको पता चल जाएगा। अब देखो, ये जो vgotel note 23 है ना, इसकी प्राइस बत्तीस हज़ार रुपया पाकिस्तान में और आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी वाला ये एक ही वेरिएंट आता है। जब तक इसकी हाइप नहीं बनी हुई थी, नॉर्मल प्राइस पे कोई डिस्काउंट भी मिल रहा था, अभी थोड़ा सा हाइप में चल रहा है फ़ोन, तो कुछ जगह पे ब्लैक मार्केट भी मैंने नोटिस की है। आपको ब्लैक मार्केट में फ़ोन मिले, ब्लैक माफिया का आपको बाइकआउट करना चाहिए। नॉर्मल प्राइस में मिलता है। फिर आगे मैं सिनेरियो आपको बताता हूँ कि क्या चीज़ है। बॉक्स कंटेंट भी आपको बता देता हूँ। ब्लैक कलर का बॉक्स है, पतला नजर आ रहा होगा। रीज़न क्या है, इस फोन के अंदर आपको डेटा केबल, फ़ोन, इसका केस मिल जाता है, हैंड्स फ्री मिल जाती है, बट जो चार्जर अडाप्टर है ना जो, वो नहीं मिलता। वो सेपरेटली इस फोन के साथ प्रोवाइड किया जाता है, जहां से भी आप बाय करोगे। अगर बाय करोगे तो इस चीज़ का ख्याल रखना, अठारह वाट का चार्जर है। बाकी देखो, बिल्ड क्वालिटी और इन एंड फील इस फोन की फॉर द बजट सेगमेंट एक काफ़ी अच्छी वाली है, मतलब चीप वाली नहीं है, जिसको कहते हैं ना सस्ता फील, वो नहीं है। बैक इसकी है ग्लॉसी है और ये ग्लास बिल्ड है बैक साइड के ऊपर, प्लास्टिक नहीं है। साइड फ्रेम इसका बिल्कुल फ्लैट सा है। डिवाइस थोड़ी भारी फील होती है, 214 ग्राम के आसपास इसका वेट है, बट बजट सेगमेंट के अंदर इसी तरह की डिवाइसेस जो है ना वेट ऑलमोस्ट चल रहा होता है, तो ये थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ है। बाकी केस लगा के आप यूज़ करोगे थोड़ा सा वजन और बढ़ जाएगा, लेकिन ओवरऑल जो इस फोन की इन एंड फील है एक बजट सेगमेंट के हिसाब से, वो मैं अच्छी रेट करूंगा। डिस्प्ले क्वालिटी प्राइस के हिसाब से मुझे काफ़ी सॉलिड लगी है इस फोन की, क्योंकि एक तो बड़े साइज़ का डिस्प्ले है सिक्स पॉइंट सेवन एट इंच का, आईपीएस पैनल है, फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन है, मतलब सेवन ट्वेंटी पी वाली हरकत नहीं की यहाँ पे ब्रांड ने, और ऊपर से वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का हाई रिफ्रेश रेट वाला कॉम्बिनेशन रखा है। हाँ, सेटिंग में जाके इस रिफ्रेश रेट को आप ना तो ऑटो पे स्विच कर सकते हो ना सिक्सटी हर्ट्ज़ कर सकते हो, क्योंकि उन्होंने ऑप्शन ही नहीं दी हुई। डेवलपर ऑप्शन में जाके देखोगे, ये मैंने शो किया हुआ यहाँ पे, बाई डिफॉल्ट इन्होंने वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के ऊपर रखा है। यूट्यूब की ऐप अगर आप ओपन करते हो, स्क्रॉलिंग करते हुए वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे चला जाएगा ऑटोमेटिकली। अगर रुक के कोई वीडियो देखोगे तो सिक्सटी हर्ट्ज़ पे आ जाएगा। चलो यहाँ पे थोड़ी सी बैटरी सेव होगी, और दूसरा कैमरा में सिक्सटी हर्ट्ज़ पे जाता है, बाकी हर ऐप में ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के ऊपर ही रहता है। ऑल्दो इनको सेटिंग में अगर ऑप्शन दे देते तो वहाँ पे ऑटो पे बंदा रख लेता, थोड़ी सी और बैटरी वाली साइड से एफिशिएंसी मिल जाती। वीडियोज़ वगैरह देखते हुए जो एक्सपीरियंस है डिस्प्ले का, अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले है। डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, कंट्रास्ट, शार्पनेस वगैरह, विंग एंगल्स, वो परफेक्ट हैं। वाइड वाइन एल थ्री का सपोर्ट है, जो बजट सेगमेंट के अंदर अगर एल वन होता तो और चार चांद लग जाते हैं, बट अगर नहीं है तो बहुत ज़्यादा कंप्लेन नहीं की जा सकती। यहाँ पे फोर एटी पी में नेटफ्लिक्स या ओ टी टी प्लेटफॉर्म चलेंगे। बाकी जो यूट्यूब वीडियोस है टू के रेजोल्यूशन सिक्सटी एफ तक आप चला सकते हो फोर्टीन फोर्टी पी और अटकते नहीं है इसके फ्रेम, काफ़ी स्मूथली उस चीज़ को हैंडल करता है वीडियो को, मतलब ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। सिंगल स्पीकर है नीचे वाली साइड के ऊपर, बजट सेगमेंट है, सिंगल स्पीकर ही मोस्टली इस जगह पे मिलते हैं, तो जिस तरह की उसकी परफॉर्मेंस होनी चाहिए वैसी है। और जो इसका फिंगरप्रिंट सेंसर है साइड माउंटेड है, जिसकी जो स्पीड है वो बजट के हिसाब से मतलब ठीक है, सुपर फास्ट नहीं है बट एक्यूरेटली काम करता है। उसके अलावा डिस्प्ले पे जो हैप्टिक फीडबैक है, टाइपिंग करने का जो एक्सपीरियंस है वो ऑब्वियसली बजट रेंज है, तो जो नॉर्मल वाइब्रेशन होती है ना वही मिलता है। देखो डिस्प्ले के बाद इस फोन की जो सेकंड सॉलिड गेम है वो इसकी परफॉर्मेंस है, because vgotel जो ब्रांड है इसने हीलियो जी नाइन्टी नाइन को तीस बत्तीस हज़ार रुपये पे मैनेज करके ना सरप्राइज कर दिया सबको। दूसरे brand maximum Helio G eighty eight तक का हार्डवेयर दे रहे हैं इस रेंज के अंदर, तो सबसे सॉलिड हार्डवेयर इस इतने पैसों के अंदर इस फोन के अंदर आपको मिलता है। साथ में कॉम्बिनेशन में एट जी बी रैम रखी है, L P D D R four X वाली है, स्टोरेज दो सौ छप्पन जी बी है, ये E M M C storage नहीं है, ये यू एफ एस स्टोरेज है। अब ये दो फ़ोन्स हैं मेरे पास, रियलमी सी फिफ्टी वन, इसमें E M M C storage है और इसमें vgotel में यू एफ एस है। अब ये इसके जो रीड और राइट के स्कोर्स हैं ना, ये आप देखो, आपको मतलब क्लियर आइडिया मिल जाएगा दोनों की रीड और राइट स्पीड्स को देखते हुए। जो यू एफ एस स्टोरेज है उसकी स्पीड्स बेटर होती हैं। और कुछ लोग कह रहे थे कि इसकी स्टोरेज को चेक करना दो सौ छप्पन जी बी रियल वाली है। अब देखो दो सौ छप्पन जी बी है, इसमें मैंने दो सौ छियालीस जी बी जो जंक डेटा है ना वो लोड कर दिया इसके ऊपर। फाइल मैनेजर में से भी आपको दिखा देता हूँ, ये देखें नाइन पॉइंट सिक्स जी बी इसका डेटा है इस टाइम पे, मतलब फ्री है। दो सौ पंद्रह जी बी की वीडियोज़ पड़ी हैं और जो स्टिल इसकी परफॉर्मेंस है फ़ोन की मतलब सही दे रहा है, कहीं पे भी स्लो नहीं हुआ हुआ फ़ोन। बेंचमार्क स्कोर इस चिपसेट के चार लाख प्लस ही आते हैं, तो इसमें भी चार लाख आठ हज़ार के आसपास हैं, तो अच्छा स्कोर है। डे टू डे जो परफॉर्मेंस है उसको बहुत अच्छा मैनेज कर लेगा। और ये यू एफ एस स्टोरेज की वजह से ना फ़ोन विद टाइम स्लो नहीं होगा, तो ये स्टोरेज के एडवांटेजेस होते हैं यू एफ एस और ई एम एम सी के। यू एफ एस बेहतर रहती है उसमें। गेमिंग भी इस फ़ोन पे की है, पबजी खेली स्मूथ बैलेंस विद अल्ट्रा, फोर्टी एफ को ये हार्डवेयर सपोर्ट करता है, एच डी विद हाई हो जाता है। और गेम प्ले तो ठीक है, बट यहाँ पे जो डिसअपॉइंटिंग चीज़ है कि जायरो इस फ़ोन के अंदर नहीं रखा। भाई जब सारा कुछ डाल रहे थे vgotel वालों, दस रुपये मेरे से ले लेते भाई, जायरो भी दे देते इस फ़ोन में, मतलब जायरो की कटौती लाजमी थी। तो खैर जो भी है, विदाउट जायरो अगर आप खेलते हो तभी इसके ऊपर मतलब एक बेहतर गेम प्ले है। थोड़े बहुत एफ पी एस ड्रॉप इस तरह की चीज़ें मतलब चलती हैं, पैसों के हिसाब से अच्छी परफॉर्मेंस है। विदाउट जायरो मैंने एसफॉल्ट नाइन खेली है भाई, एसफॉल्ट नाइन को अच्छा हैंडल कर लेता है, मतलब ज़रूरी नहीं हर बंदे ने पबजी खेलनी है, दूसरी जो गेम्स हैं उनको मतलब अच्छी परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कर देगा पैसों के हिसाब से। परफॉर्मेंस के साथ जिस चीज़ का कॉम्बिनेशन होता है वो है बैटरी, वो है इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। अब मेरे नॉर्मल टू मॉडरेट टाइप के यूज़ के अंदर ना, जहाँ पे मैं कैमरा यूज़ कर रहा था, डिफरेंट जो अपना सोशल मीडिया वगैरह यूज़ कर रहा था, तो इसने मुझे कोई छः साढ़े छः घंटे के आसपास स्क्रीन ऑन टाइम प्रोवाइड किया है। इसमें गेमिंग इंक्लूड नहीं की थी। अब ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का जो इन्होंने by default refresh rate set किया है ना, अब ये थोड़ा सा बैटरी कंज्यूमिंग होता है। अगर ऑटो रिफ्रेश रेट का कोई ऑटो स्विच का ऑप्शन रख देते तो वो थोड़ा सा और बैटरी सेव वाली साइड पे चला जाता।
बट हाँ फिर भी अगर आपका नॉर्मल टू मॉडरेट नॉर्मल से थोड़ा ऊपर वाला भी यूज़ है, फिर भी आपको ये एक दिन का जो बैटरी बैकअप है वो आराम से प्रोवाइड कर देगा। और साथ में जो चार्जिंग स्पीड है इसकी 18 वाट चार्जिंग का सपोर्ट है इसमें, और डब्बे में अडाप्टर नहीं मिलता, सिर्फ डाटा केबल इन्होंने रख के दी हुई है। अडाप्टर की जो डब्बी है वो अलग से मिलेगी, इस फोन के साथ ही होती है वो। तो जहाँ से भी फ़ोन ले रहे हो उस चीज़ को ध्यान में रखना कि वो चार्जर भी लेना दुकान वाले से, दुकान वाला चूना ना लगा जाए आपको। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है इस फोन का, एंड्रॉइड थर्टीन है इस फोन में और स्टॉक एंड्रॉइड वाली फील है। कोई भी इन्होंने ना अपनी यूआई वाली जो साइंस है वो नहीं लड़ाई इस फोन में vgotel ने। हाँ, इनकी कुछ अपनी कस्टम ऐप्स मिल जाती हैं vgotel की, कस्टमर केयर या इस तरह की छोटी मोटी थोड़ी बहुत कस्टमाइजेशन है। बाकी जो फील है उसकी प्योर स्टॉक एंड्रॉइड वाली है और ऑलमोस्ट क्लीन टाइप का एक्सपीरियंस है। कोई भी एड्स वगैरह या इस तरह के रोले मैंने नोटिस नहीं किए, क्योंकि अभी मेरा इनिशियल रिव्यू है, फर्स्ट टाइम इस ब्रांड की डिवाइस को रिव्यू कर रहा हूँ। फर्दर लॉन्ग टर्म रिव्यू में कुछ चीज़ें नोटिस करूँगा तो फिर डेफिनेटली आपको बताऊँगा। और जहाँ तक अपडेट्स का सिनेरियो है, कुछ पता नहीं है भाई इस ब्रांड का कि अपडेट देता है कि नहीं देता। मोस्टली इस कैटेगरी के जो ब्रांड्स हैं वो तो अपडेट देते ही नहीं है मोस्टली। जो बड़े ब्रांड्स हैं वो थोड़े सस्ते नशे में है, बट थोड़ा बहुत अपडेट वो पुश कर देते हैं, लेकिन इसका मुझे आइडिया नहीं है। अगस्त का सिक्योरिटी पैच के ऊपर अभी चल रहा है और अभी देखो आप नवंबर ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है। तो ये चीज़ें रहेंगी कि अपडेट्स को लेके ये किस तरह मूव करते हैं आगे को। बाकी अभी तक सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस ठीक है। और भाई मिनी कैप्सूल वाले शशके भी हैं इसके अंदर, सेटिंग में जाके स्पेशल फंक्शंस में जाके उसको आप एक्टिवेट कर सकते हो। तो चार्जिंग एनिमेशंस लगाओगे तो वो वाइट बॉल दे देता है। और दूसरी जो चीज़ें हैं टूटियाँ छूटियाँ वायरलेस, बहुत सारी और चीज़ों पे भी काम करता है। नेटवर्क रिसेप्शन इस फ़ोन का ओवरऑल काफ़ी बेटर है। मेरा प्राइमरी सिम कार्ड इस फ़ोन पे पिछले कुछ दो तीन दिनों से मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो कॉलें आ रही हैं जा रही हैं, कॉल क्वालिटी भी ठीक है, कोई ऐसा कंप्रोमाइज़ नहीं है। कुछ गेम प्ले मैं रिकॉर्ड कर रहा था ऑन कैमरा बैठ के, तो अचानक से मैंने डांसिंग सिग्नल नोटिस की ऊपर वाली साइड पे ना, ये मैं आपको भी दिखा रहा हूँ। बट ये एक ही बार नोटिस किया मैंने, बाद में ट्राई किया कि यार ये कोई इशू तो नहीं है ऐसा, लेकिन वो इशू नहीं था। बट पता नहीं कोई नेटवर्क का कोई इशू आ गया होगा, आजकल लाइट जाती है ना तो नेटवर्क के बड़े रोले रहते हैं। बहरहाल कोई इशू नहीं था, वोल्टी ई इस फ़ोन पे चल जाता है, voice over L T, WiFi calling का सपोर्ट इस फ़ोन के अंदर नहीं है। उसके अलावा एन एफ सी भी नहीं है इस फ़ोन के अंदर, तो बजट सेगमेंट है, ये चीज़ें होती हैं। फोर जी जो प्लस है, फोर जी एल टी के ऊपर डेटा कनेक्टिंग स्पीड्स अच्छी हैं, फोर जी प्लस का सपोर्ट नहीं है इस फ़ोन के अंदर। तो I think budget segment है, इस तरह की चीज़ें तो फिर ऊपर नीचे होती हैं, लेकिन ओवरऑल सेटिस्फाइड उसकी कनेक्टिविटी से। एक क्वेश्चन बहुत सारे लोगों के माइंड में आएगा, भाई vgotel कहाँ से निकला है अचानक से, थरथली डाल दी इन्होंने मार्केट में। इन केस अगर फ़ोन में कोई इशू निकल आता है तो इनके कस्टमर केयर सर्विस का क्या सिचुएशन है, वारंटी का क्या प्रोसीजर है, मतलब ये जो सारी चीज़ें हैं, पार्ट्स इसके मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। अब ये क्वेश्चन ज़ाहिर है मेरे माइंड में भी था। डब्बे में जो इनका वारंटी कार्ड मिलता है उनमें पांच सिटीज़ मेंशन है, मेन हेड ऑफिस इनका कराची में है। अगर तो आप इन सिटी से हो तो फिर इनके कस्टमर केयर सर्विस को विजिट कर सकते हो। लाहौर जैसी बिग सिटी में इनका कोई कस्टमर केयर सेंटर अवेलेबल नहीं है। तो मैंने पूछा भाई लाहौर में हूँ, अगर फ़ोन मतलब इशू आ गया बताएं क्या प्रोसीजर है, गाइड करें। तो वो कहता है कोरियर के ज़रिए आपको कराची भिजवाना पड़ेगा, या तो हमारा जो लोकल डीलर है लाहौर में उसको पकड़ा दो या आप खुद कोरियर करवा दो। आठ दस दिन का प्रोसीजर है, उसके बाद आपको फ़ोन वापस मिल जाएगा वारंटी के प्रोसीजर में क्लेम होने के बाद। तो ये जो गैप है ना, ये थोड़ा सा मतलब खज्जल खुआरी वाला सीन है।
ये चीज़ आप देख लेना। कैमरा से इस फ़ोन की बैक पे 50 मेगापिक्सल एआई ट्रिपल कैमरा मतलब ब्रांड कह रहा है, काम का एक ही सेंसर है पचास मेगापिक्सल और नीचे दो रेलू कट्टे वाले मतलब एक काला सा गोला बनाया हुआ इसका। तो देखो फ़ोटोज़ वही हैं जो एक बजट फ़ोन से आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। हाँ तीस हज़ार रुपये की रेंज में जिस तरह के दूसरे फ़ोन जितना मतलब बुरा परफॉर्म कर सकते हैं, ये उनसे बेहतर परफॉर्म कर रहा था। बस इस सेंस में आप ले सकते हो तो कोई कैमरा वाली ज़्यादा कोई एक्सपेक्टेशंस ना लगाना। एक्सपोजर कंट्रोल के इश्यूज़ हैं कलर्स को सैचुरेट कर देता है। हाँ बस गुजारा माफिक फ़ोटोज़ आपको निकाल के दे देगा और इसके जो वीडियोग्राफी है बैक साइड से टू के तक जाती है, ये चीज़ अच्छी है मतलब लेकिन स्टेबलाइजेशन नहीं है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे भी ना एक्सपेक्ट करना, गुजारा माफ़ी की आपको वीडियो एक बजट एक पैसों के हिसाब से जो होनी चाहिए आजकल जो मिल रही है, वही है इसके अंदर, कोई भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ नहीं है। और फ्रंट पे 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है, अब यहाँ पे इन्होंने पाँच मेगापिक्सल वाली हरकत नहीं की, ना तो आठ मेगापिक्सल वाली की, सोलह मेगापिक्सल लगाई है। डे टाइम के ऊपर अच्छी लाइटिंग में यूजेबल टाइप की फ़ोटोज़ निकाल देता है, बट एक्सपोजर रिलेटेड थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पे भी आगे पीछे रहती हैं। पोर्ट्रेट्स वगैरह मतलब ठीक है, गुजारा कर जाएगी। फ्रंट पे जो वीडियोग्राफी है टेन एटी पी तक जाती है मैक्सिमम स्टेबलाइजेशन यहाँ पे भी नहीं है और गुजारा माफिक पैसों के हिसाब से जो है ना वो चीज़ें मतलब जस्टिफाइड हैं। तो ये थी सारी कहानी vgotel note 23 की। ओवरऑल अगर मेरा एक्सपीरियंस जो है मैंने सारा आपके साथ शेयर कर दिया है। पैसों के हिसाब से I think इस बजट में ज़ाहिर है आप कोई हाई फाई किस्म की गेमिंग या हाई फाई किस्म के कैमरा तो एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, तो एक बजट के हिसाब से जो चीज़ मिलनी चाहिए और सबसे बेस्ट स्पेसिफिकेशंस की अगर बात करते हो तो यही फ़ोन इस टाइम पे दे रहा है। तो vgotel ने बहुत अच्छा काम किया है, इस पर अप्रिशिएट भी करना चाहिए और इससे थोड़ा और कंपटीशन भी क्रिएट होगा, तो जो नामी गिरामी ब्रांड है उनकी थोड़ी सी आंखें भी खुलेंगी और एंड फ़ायदा यूज़र्स का होगा कि उनको अच्छे फीचर्स मतलब देखने को मिलेंगे इस कंपटीशन में। तो मार्केट मतलब आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी सी बेटर हो रही है चीज़ों को लेके। तो अगर आपको एक नॉर्मल यूज़ के लिए फ़ोन चाहिए ना, डे टू डे परफॉर्मेंस में अच्छा हो, सोशल मीडिया, वीडियो शीडियो ये चीज़ें सब हैंडल करे, नॉर्मल से कैमरा भी चल जाए, आपकी गेमिंग गेमिंग विदाउट जायरो खेलते हो तो वो भी मतलब अच्छे से करवा देगा, तो अच्छी परफॉर्मेंस भी है, फ़ोन स्लो भी नहीं होगा। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी हैं। vgotel note 23 जो फ़ोन है ये रिकमेंडेड बजट फ़ोन है और ये आप ले सकते हो इस रेंज के अंदर। I hope कि चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।